congress विधायक चंद्रशेखर ने BJP पर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि jairam thakur सिर्फ प्रदेश सरकार को अस्थिर करने की नाकाम कोशिशें कर रहे हैं। खुद सीएम रहते हैं वो कुछ नहीं कर पाते और कारण उन्हें सत्ता से हाथ धोना पड़ता है। और आज उनकी पार्टी के भीतर अस्थिरता का माहौल है और उनकी पार्टी के 10 विधायक बिलासपुर में बैठक करके मोर्चा खोलने की तैयारी में है।
आज अस्थिरता पैदा करने की कोशिश, असफल कोशिश जयराम जी कर रहे हैं। खींच उतर रही है। जिस मंडी की जनता ने इनको 9 सीटें इनकी झोली में डाली, लेकिन अपनी अलोकप्रियता की वजह से ये प्रदेश में congress अपनी भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बरकरार नहीं रख पाए। अब वो हताशा है। अब पार्टी के अंदर बड़ा मंथन चल रहा है BJP के अंदर। उस मंथन का नतीजा है कि बिलासपुर जैसी जगह पे 10-10 विधायक जुटकर किसके खिलाफ हो रहे हैं। और जिस तरह से परसों चौथ 4 दिन पहले आदरणीय खट्टर साहब himachal pradesh के अंदर आए और हिमाचली हित को साधने के बजाय उन्होंने कहा कि हम न्यूट्रल भूमिका में हो जाएंगे। शानन प्रोजेक्ट जो अब himachal pradesh को 100 सालों के बाद मिलना था, जिसको लेकर माननीय मुख्यमंत्री लड़ाई दिल्ली से भी लड़ रहे हैं, जिस बीबीएमबी के खिलाफ 4000 करोड़ रुपया सरकार प्रदेश की जनता के लिए लाना चाहती है, जिस पीडीएनए का जो अभी तक।